हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करूँगा अपने चैनल पर। और आज आपके लिए लिख रहा हूँ क्लास ट्वेल्थ के फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट से टॉपिक है BASKETBALL। VIVA की प्रोसेस ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, स्टार्ट हो चुकी है, कुछ स्कूल्स में कंप्लीट भी होने वाली है। और फिजिकल फाइन आर्ट्स के ऑलमोस्ट हमने देखा है कि लास्ट में रखे जाते हैं VIVA, मेन सब्जेक्ट के पहले ले लिए जाते हैं। तो अच्छा लगा आपने डिमांड किया कि BASKETBALL के ऊपर आपको वीडियो चाहिए, और इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो मुझे लगता है कि एक, अ, VIVA में आपसे पूछे ही जाने वाले हैं। इसके अलावा फिर भी आपको ये कहूँगा कि आपने जो भी टॉपिक अपनी फाइल में तैयार किया है उसका एक डिटेल जो है स्टडी आप ज़रूर करके जाइएगा। और साथ में इस बात का भी ध्यान रखना है कि जब आपका VIVA होगा तो VIVA के टाइम में आपका जो स्कूल के टीचर हैं वो तो होंगे ही, और उसके अलावा आएँगे वहाँ पर एक्सटर्नल एग्जामिनर और साथ में मिलेंगे आपको एक ऑब्जर्वर जिनका काम होता है इस पूरी प्रोसेस को देखना। तो आपने कहीं पर भी मिसबिहेव नहीं करना, अच्छे से आपने टीचर्स की हर बात का रिप्लाई देना है ताकि आपको 30 में से 30 मिले ही मिले। Let's see the first question. और उससे पहले ये भी कहूँगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना मत भूलिएगा, वहाँ पर आपको कुछ और वीडियोस के लिंक्स भी मिल जाएँगे। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर। अब आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये गेम जो है इन्वेंट किसने की थी, इस गेम को इन्वेंट करने का क्रेडिट किसको जाता है। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिखा हुआ है ऊपर, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ ने, जो कि एक फिजिकल एजुकेशन टीचर थे। कहाँ पर? Y M C A, Y M C A में ट्रेनिंग स्कूल में, और वो कहाँ पर है जगह? स्प्रिंगफील्ड में, यूएसए में। तो देखो कितनी सारी बातें एक ही क्वेश्चन से कनेक्ट हो गई। कब किया? 1891 में। किसने किया? डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ ने, जो कि एक फिजिकल एजुकेशन टीचर थे at Y M C A training school में, जो कि कहाँ पर है? स्प्रिंगफील्ड यूएसए में। इसी से रिलेटेड आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, अ, अगर इस गेम की हम बैकग्राउंड हिस्ट्री की बात करें तो ये इतनी पुरानी गेम तो नहीं है, ये नई गेम है, लेकिन इसको खेलने के लिए जो सबसे पहले एक ब्लैडर बॉल यूज़ की जाती थी उसमें वो चीज़ नहीं थी जो कि आजकल की बॉल में होती है। थोड़ा सॉफ्टनेस ज़्यादा थी उसमें, बम्प इतना नहीं ले, बाउंस इतना नहीं लेती थी वो बॉल जो है। तो हम कहेंगे कि सबसे पहले ब्लैडर बॉल यूज़ की जाती थी और इसको एक डेमोन्स्ट्रेशन गेम के तौर पर सबसे पहले खेला गया था 1924 में पेरिस ओलंपिक्स में। फिर से रिपीट करता हूँ, इस गेम को सबसे पहले पेरिस ओलंपिक्स में 1924 में एक डेमोन्स्ट्रेशन गेम के तौर पर खेला गया। डेमोन्स्ट्रेशन गेम क्या होती है? जब आप किसी गेम को for the first time introduce करने से पहले, ऑफिशियल लेवल पर इंट्रोड्यूस करने से पहले उसका ओवरऑल, अ, देखते हैं, उसको डीपली देखते हैं, माइन्यूटली देखते हैं और लगता है कि ये गेम खेलने लायक है या नहीं, या उसको इंटरनेशनल लेवल का एक दर्जा दिया जाना चाहिए या नहीं।
और ऑफिशियली इंट्रोड्यूस हुई 1936 में। देखिए डेमोन्स्ट्रेशन गेम 1924, ऑफिशियली इंट्रोड्यूस हुई 1936, तो टाइम तो लगा इसको ऑफिशियली इंट्रोड्यूस होने में। बर्लिन ओलंपिक्स के अंदर ऐसा हुआ था, जो बर्लिन ओलंपिक्स गेम्स हुए थे उनमें इनको इंट्रोड्यूस किया था इस गेम को एक ऑफिशियल गेम के तौर पे। अब जैसे कोई भी गेम होती है उसकी एक गवर्निंग बॉडी होती है, उसको कंट्रोल करने वाली जो बॉडी होती है। इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया में इस गेम को गवर्न करने का जो क्रेडिट जाता है वो है, बड़ी सिंपल सा नाम है, आपने अगर आपसे शॉर्ट फॉर्म में पूछा जाए बीएफआई, तो यहाँ पर बीएफआई की आपसे फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया। ऐसे ही अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्ल्ड लेवल पे इसको गवर्न करने का क्रेडिट किसको जाता है, कौन कौन सी ऐसी बॉडी है जो वर्ल्ड लेवल पे इस गेम को गवर्न करती है, तो वहाँ पर आपने नाम बताना है, वो है Federation International de Basketball Association. Federation International de Basketball Association, थोड़ा सा डिफरेंट है उससे, इंडिया का थोड़ा सा था बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया, और यहाँ पर वर्ल्ड लेवल पे है फीबा, एफ आई बी ए। सबसे पहले एशियन गेम्स में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था 1951 में, जो कि दिल्ली में हुई थी। ये इंडिया की थोड़ी सी हिस्ट्री आ जाती है। लेकिन अब देखिए कि अमेरिकन्स का अगर हम बात करें, वो लोग थोड़ा सा और फॉरवर्ड चले गए। इसी गेम का उन्होंने मॉडिफाइड वर्जन जो है वो इंट्रोड्यूस किया, और वो मॉडिफाइड वर्जन क्या था, एनबीए, नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन। ये जो है आपने देखा भी होगा कि बड़े टॉल से प्लेयर्स होते हैं। इन, इस गेम के लिए एक्चुअल में टॉल प्लेयर्स भी चाहिए, और साथ में उन प्लेयर्स को रखा जाता है जिनका स्टेमिना बहुत ज़्यादा है, भागने का उनमें पावर बहुत होती है। एक्चुअल में लगातार रनिंग वाली गेम है ये। फिर आपसे अगर पूछा जाए कि प्लेयर्स की बात करें तो यहाँ पर टोटल 12 प्लेयर्स होते हैं एक टीम के अंदर, जिनमें से 5 प्लेइंग में आते हैं और 7 सब्सटीट्यूट्स होते हैं जो कि एक्स्ट्रा प्लेयर्स होते हैं। ड्यूरेशन की बात करें 14 मिनट्स का टाइम है इसमें, और 4 क्वार्टर्स में खेली जाती है गेम, यानी 10 मिनट का एक क्वार्टर होगा, तो 10 इंटू फोर का मतलब हो गया 40 मिनट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है एरिया ऑफ कोर्ट, तो आप बताएँगे 28 इंटू फिफ्टीन मीटर। सिंपल आपने ये बताना है 28 इंटू फिफ्टीन मीटर इसका टोटल एरिया है। अगर इस गेम के एक्स्ट्रा टाइम की बात की जाए कि सपोज गेम जो है टाई पे रुक गया है तो एक्स्ट्रा टाइम कितना मिलेगा, क्या चलेगा उसमें, 5 मिनट का एक्स्ट्रा टाइम फिर बाद में दिया जाता है। और ऑफिशियल्स की बात करें, किसी की किसी भी गेम की अगर देखें ऑफिशियल्स का वहाँ पर होना ज़रूरी होता है। कितने ऑफिशियल्स होते हैं टोटल यहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं सेवन। सेवन ऑफिशियल्स में वन रेफरी होगा, वन अंपायर होगा, वन स्कोरर होगा, वन असिस्टेंट स्कोरर होगा, इसके अलावा एक टाइम कीपर भी होता है, टाइम का ध्यान रखने वाला भी होता है कीपर। और फिर जो यहाँ पर एक वन टेबल कमिश्नर है और साथ में एक 24 सेकंड, ये मैंने अभी मेंशन किया 24 सेकंड वन ऑपरेटर जो होता है वो इसमें काउंट होगा। तो देखिए टोटल सेवन ऑफिशियल्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर, और मैंने इससे पहले जितनी भी गेम्स में देखे हैं सेवन ऑफिशियल्स कहीं पर भी नहीं थे, बट यहाँ मेंशन किया हुआ है। फिर अगर आपसे पूछा जाता है कि इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स, आप फिर से स्क्रीन पे देख सकते हैं, कभी आप बाद में बोलें कि हमें नज़र नहीं आया कि स्क्रीन पे क्या था। इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स की अगर बात करें या उनके वेन्यूज़ की, ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि ये वेन्यू कहाँ पर है बताइए। सपोज टूर्नामेंट है तो ओलंपिक गेम्स हैं, वर्ल्ड चैंपियनशिप हो गई, एनबीए यानी लीग एशियन लीग होती है, फेडरेशन कप है, national games, all India inter university championship, CBSE national, अब देखिए ये भी इस, इस नाम से है, बाबा फरीद इनविटेशनल टूर्नामेंट, और इसके अलावा Om Prakash memorial tournament, Prithvi cup, ये कुछ एक ऐसे टूर्नामेंट है जो इस गेम से रिलेटेड है। हमने वैसे सुने नहीं because we are not familiar with the game. हम लोग अक्सर किस गेम को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, CRICKET को देते हैं, तो CRICKET हम इंडिया के अंदर मतलब ज़्यादा फेमस है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट वेन्यूज़ की अगर आपसे बात की जाए, मैं वैसे नाम बता देता हूँ, और इन वेन्यूज़ में सबसे खास बात क्या है कि ये आपसे डायरेक्ट भी पूछ सकते हैं कि बताइए ये वेन्यू कहाँ पर है। सपोज गुरु नानक स्टेडियम, ये लुधियाना में है, ताल कटोरा स्टेडियम है, उसके अलावा फिर होता है इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम, ये दोनों जो है न्यू दिल्ली में है, Tata steel sports complex Tata Nagar में हो गया, railway sports complex Mumbai Varanasi में है, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स चंडीगढ़ में हो गया, नेहरू स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स लखनऊ के अंदर, यानी आपसे पूछा जा सकता है कि नेहरू लखनऊ कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है, तो आप बताएंगे लखनऊ में है वो। फिर इंडोर स्टेडियम है हैदराबाद में, एनआईएस कॉम्प्लेक्स पटियाला बेंगलोर में, और इसके अलावा कटोच स्टेडियम जो कि जालंधर में है। तो इस तरह कुछ एक ऐसे वेन्यू भी हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। फिर आपको मैं बताता हूँ थोड़े से जो यहाँ पर टर्म यूज़ किए जाते हैं, उन टर्म्स को भी आप थोड़ा सा गो थ्रू करके जाइएगा ताकि आपको फुल मार्क्स मिले। जैसे यहाँ पर एक्स्ट्रा टाइम है, प्लेइंग टाइम है, 24 सेकंड रूल जो मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, 24 सेकंड रूल है, तो फिर 8 सेकंड रूल है, 5 सेकंड रूल है, 3 सेकंड रूल है। इनकी थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन आपने पढ़ के जानी है, क्योंकि आपसे वो वन वर्ड में पूछ सकते हैं, वन फ्रेज में पूछ सकते हैं कि बताइए what does it mean, क्या होता है ये। Because उसका रीज़न क्या, आपने इस गेम को चूज़ किया है अपनी फाइल के लिए, तो आपसे पूछा जा सकता है। फिर यहाँ पर अगर फाउल्स की बात करें, पर्सनल फाउल है, आ, उसके अलावा जो मेन है टेक्निकल फाउल, मल्टीपल फाउल आपसे पूछा जा सकता है इनके बारे में। फिर अगर आपसे पूछा जाता है कुछ एक टीम फाउल्स भी आ जाता है। वॉयलेशंस की बात करें, कुछ रूल आपने अगर ब्रेक किए हैं, वॉयलेशन की है, ट्रैवलिंग है, केयरिंग है, डबल ड्रिबल फिर से आ गया, आउट ऑफ बाउंड है या बैक कोर्ट है। तो ये बच्चों कुछ Important टर्म्स थे, Important क्वेश्चंस थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। I hope so these questions will definitely help you understand, आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है उसको और बेटर करने में हेल्प करेगी और साथ में आपको आपके टॉपिक की कुछ और ब्रीफ नॉलेज भी मिल पाएगी। तो जैसा भी आपका ओपिनियन होगा आफ्टर वॉचिंग this video, आप ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको किसी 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 भी और सब्जेक्ट की कुछ रिक्वायरमेंट है, चाहे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, ये तो थोड़ा सा टच का हो गया, लेकिन जो मैंने ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स की वीडियोस डाली हैं, बिजनेस स्टडीज़ की डाली है, अगर इंडियन इकोनॉमिक्स की भी आपको कहीं रिक्वायरमेंट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। So thank you very much and have very nice day. All the very best for your exam.